के फ्लोरीडा में मियामी बीच के पास एक हेलिकॉप्टर दुरुगहतना ग्रस्त हो गया हेलिकॉप्टर जिस थान पर क्रेश हुआ उससे कुछ ही दूरी पर सैकुडों लोग स्विमिंग और बीच पर पाटी कर रहे थे इस सालसे में दो लोग घायल हो गये हालकि इलाज के दोरान एक पुलिस कर्मी की मौत हो गई हेलिकॉप्टर में तीन लोग सवार थे इन में से दो लोगों को अस्पताल ले जाना पड़ा जिनकी हालत स्थिर बताए जा रही है हेलिकॉप्टर क्रेश के बाद पुलिस ने उस जगों को बंद कर दिया और मामले की जांश शुर है वह मौजूद लोग इधर उधर भागने लगते हैं लोग इस घटना के वीडियो को शुशल मीडिया पर खूब शेयर कर रहे हैं लेकिन अभी असपश नहीं है कि हाथसे का कारण क्या है